नमस्कार, मैं हूं नव्या। आइए जानते हैं क्या हो रहा है टीवी के कंट्रोवर्शियल शो बिग बॉस 16 में। बिग बॉस 16 में पहली बार ऐसा देखने को मिला है जहां बिग बॉस खुद भी कंटेस्टेंट की तरह खेल रहे हैं। खेलना तो फिर भी ठीक है, लेकिन खेल के साथ साथ बिग बॉस पार्शियलिटी करते हुए भी नजर आ रहे हैं। उन्हें एक नहीं बल्कि कई बार फैंस को उनके फैसलों पर सवाल उठाने का मौका दिया है। बिग बॉस का खेल देखने पर हर बार ऐसा लगता है कि वो खुद भी मंडली का हिस्सा है और हमेशा उनके ही हक में फैसले भी लेते हैं। बिग बॉस के खेल में एक बात तो साफ हो गई है कि उनकी फेवरेट कंटेस्टेंट निमृत है। अक्सर हर वीकेंड के वार पर देखने को मिला है कि उन्हें सलमान खान से भी कम ही डांट पड़ती है और बिग बॉस खुद भी उन्हें कई गलतियों को कुछ लिए कुछ नहीं कहते। वहीं उनकी जगह निमृत जिसे अपना दुश्मन मानती है, यानी प्रियंका की वो जमकर क्लास लगाते हुए नजर आते हैं। प्रियंका को उनकी हर बात के लिए गलत ठहराया जाता है, फिर चाहे वो दोस्ती हो, बजाय वाला टास्क हो या फिर अपनी बात रखनी हो। निमृत कौर को एक नहीं, दो नहीं बल्कि तीन तीन बार बिग बॉस ने मुफ्त में कैप्टन भी बनाया, जहां प्रियंका एक बार भी शो में कैप्टन नहीं बन पाई है। वहीं निमृत को बिग बॉस के आशीर्वाद से मौका 3 बार मिला। शो में पहली कंटेस्टेंट बनकर एंट्री करने पर बिग बॉस ने उन्हें कैप्टन बनाया। दूसरी बार क्योंकि मंडली ने टास्क से पहले ही ये फिक्स कर लिया था कि कैप्टन निमृत बनेगी, तब भी बिग बॉस ने उन्हें टास्क का कैप्टन बना दिया था। अब शो के लास्ट कुछ वीक में बिग बॉस ने टिकट टू फिनाले निमृत को देते हुए उन्हें फिर से कैप्टन बना दिया। अब तो ये सभी सोच रहे होंगे क्या निमृत होंगी विनर। निमृत पर बिग बॉस इतने क्यों मेहरबान है ये तो समझ से परे है, लेकिन पूरे खेल को देखकर तो यही लगता है कि कुछ ना कुछ कि निमृत को टॉप 3 में पहुंचाने के लिए किया जा रहा है। देखा जाए तो बिग बॉस कैप्टनसी छीनने के लिए जो टास्क दे रहे हैं वो हर हाल में मुमकिन नहीं है, या यूं कहे कि वो पूरी तरह से एक तरफा है। इतना ही नहीं, मंडली वाले लोग यानी शिव, एमसी और सुम्बुल भी अपना अपना गेम छोड़कर निमृत की कैप्टनसी को बचाने में लगे हैं। ऐसे में अगर ऐसे ही चलता ही रहा तो हो सकता है कि इस शो का विजेता निमृत ही बन जाए। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।